नमस्ते दोस्तों, मैं राहुल और आप सभी का स्वागत है आपकी अपने YouTube channel IC mantra पर। और CSAT MATHS में आज हम पढ़ने वाले हैं HCF and LCM। HCF LCM basically part होता है number system का, ठीक है। तो इस क्लास में आप सबसे अच्छी बात ये होगी इस क्लास की कि इस क्लास में आप बेसिक भी समझ जाओगे, ट्रिक्स भी आपको बहुत सारी करा दी जाएगी इस छोटी सी क्लास में, साथ में आपको क्वेश्चन को ऑप्शन से किस तरह से करना है ये भी आप इसी क्लास में सीख जाओगे, ठीक है। कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस होंगे और कुछ हम पीवाईक्यू मतलब सारे पीवाईक्यू क्वेश्चंस भी कर लेंगे, राइट। तो एक बार मैं आपको दिखा देता हूँ कि हम पीवाईक्यू में कौन-कौन से एग्जाम को कवर करने वाले हैं। जैसे UPSC CSAT 2020 का ये क्वेश्चन है, यूपीएससी का, अ, 2022 का ये क्वेश्चन है। तो प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस भी हम करेंगे, टाइप वाइज भी मैं आपको चीज़ें बताऊंगा, ठीक है। अच्छा, एक चीज़ मैं और बता दूं, बहुत सारे बच्चों का मैसेज आ रहा था कि सर, अ, अभी मन नहीं लग रहा है पढ़ने में, खासकर UPPCS वाले स्टूडेंट्स के लिए कि सर अभी प्रोटेस्ट चल रहा है। देखो यार, अ, प्रोटेस्ट हम लोगों का बहुत अच्छा चल रहा है, राइट, और हम लोग इसी तरह से कोशिश करते रहेंगे, बट साथ में आपको पढ़ाई भी करनी पड़ेगी। उसका रीज़न ये है कि अभी तक कोई भी ऑफिशियल नोटिफिकेशन नहीं आया है कि एग्ज़ाम आगे जा रहा है, ठीक है। अभी हम इस लड़ाई को लड़ रहे हैं और बहुत अच्छे से लड़ रहे हैं, बहुत बढ़िया हम सब जा रहे हैं, ठीक है। तो इसलिए पढ़ना भी बहुत ज़रूरी है, तो थोड़ा बहुत बस पढ़ते रहो, ज़्यादा नहीं पर थोड़ा बहुत पढ़ते रहो। इसीलिए मैं अपनी लाइव क्लासेस भी अभी स्टार्ट नहीं कर रहा हूँ कि एक बार ये प्रोटेस्ट ख़त्म हो जाए, क्योंकि बच्चों अभी थोड़ा अभी अपसेट है, वहाँ ज़्यादा बच्चा फोकस कर रहा है, राइट। तो पढ़ते भी रहो, ज़रूरी है, क्योंकि अगर दिसंबर में ये आयोग और सरकार अगर नहीं मानती है, वैसे तो मानना पड़ेगा, है ना, स्टूडेंट्स के आगे आज तक कोई भी रुक नहीं पाया है, वैसे तो मानना ही पड़ेगा, बट फिर भी हम मान लेते हैं कि यार zero point point zero point nine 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 percent ऐसा हो जाता है कि दिसंबर में एग्ज़ाम होगा, तो फिर थोड़ा सा मुश्किल हो जाएगा अगर हम नहीं पढ़ेंगे, ठीक है। तो पढ़ लो एक बार थोड़ा सा। तो ये हमारा, अ, पेड कोर्स है, इसके बारे में मैं आपको बता चुका हूँ। अगर आपको ये पेड कोर्सेज चाहिए तो आप इन नंबर्स पर कॉल कर सकते हैं। तो अब हम सीधा ये नोट्स हैं आपको जो कि आपको टेलीग्राम में मिल जाएंगे, टेलीग्राम आप ज्वाइन कर सकते हो। अ, ये हमारा टेलीग्राम है, स्कैन करके भी आप सीधा टेलीग्राम में जा सकते हो। चलिए, तो मैं बिल्कुल बेसिक से आपको पहले चीज़ें बताऊंगा, जिनको बेसिक्स पता है वो सीधे क्वेश्चन से इस क्लास को देख लेना, राइट। तो सबसे पहली बात होती है LCM की। सर LCM क्या होता है? तो देखो LCM की फुल फॉर्म होती है लीस्ट कॉमन मल्टीपल, ठीक है। मल्टीपल भी क्या होता है ये भी हम समझेंगे। तो जो इसकी फुल फॉर्म है ना, इसी में छुपा हुआ है कि LCM होता क्या है। अच्छा, दूसरी चीज हम क्या पढ़ेंगे, वो हम पढ़ेंगे HCF। तो HCF क्या होता है हमारा, हाईएस्ट कॉमन फैक्टर होता है। अब बहुत से बच्चों को तो मतलब पीसीएस में या फिर यूपीएससी में तो मैंने ये देखा है कि मैथ्स पे बच्चा फोकस करता ही नहीं है, तो उनकी मैथ्स बहुत वीक होती है, राइट। तो वो बिल्कुल हम जीरो से, इसलिए मैं आपको चीज़ों को समझाऊंगा, ठीक है। तो अगर हम बात करें कि ये सर मल्टीपल क्या है और ये फैक्टर्स क्या है, तो इनको भी मैं भी समझ रहा हूँ। कॉमन तो आपको पता है, कॉमन का मतलब होता है समान, और लीस्ट का मतलब होता है छोटा, और हाईएस्ट का मतलब होता है बड़ा, ठीक है। तो मान लो अगर मैं दो नंबर ले लेता हूँ, एक नंबर मैंने लिया बारह और एक मैंने नंबर लिया बीस। तो बारह के मल्टीपल क्या होंगे, बारह के मल्टीपल है मतलब बारह के टेबल में जो नंबर आ रहा है, जैसे कि बारह हो गया, चौबीस हो गया, छत्तीस हो गया, फिर अड़तालीस हो गया, है ना, फिर कितना आएगा साठ हो गया, बहत्तर हो गया, ऐसे चलते चलते एक सौ बीस भी आएगा, है ना। आगे मल्टीपल चलते रहते हैं। किसी भी नंबर के मल्टीपल अनलिमिटेड होते हैं, मतलब उन्हें हम काउंट नहीं कर सकते हैं। फैक्टर क्या होते हैं, लिमिटेड होते हैं। ये चीज़ मैं आपको नंबर ऑफ फैक्टर्स में बता चुका हूँ। और अगर आपको number system पढ़ना है तो number system की भी मैं पूरी प्लेलिस्ट इस यूट्यूब चैनल पे मैं अपलोड कर चुका हूँ, ठीक है। उसके बाद अगर हम बात करें कि सर बीस के मल्टीपल क्या होंगे, तो बीस के मल्टीपल होंगे, देखो बीस, चालीस हो जाएगा, साठ हो जाएगा, उसके बाद हमारा अस्सी हो जाएगा, सौ हो जाएगा, एक सौ बीस हो जाएगा, और भी बहुत सारे नंबर्स हो जाएंगे, ठीक है। तो अब ये तो हो गए हमारे क्या, इनको हम बोलते हैं, क्या बोलते हैं, मल्टीपल, मल्टीपल। तो अब यहाँ हम देखेंगे कॉमन मल्टीपल क्या आ रहा है, है ना, क्योंकि मुझे LCM निकालना है। तो LCM निकालते टाइम हमें मल्टीपल देखना होता है, और मल्टीपल भी कैसा देखना है, कॉमन। तो कॉमन मल्टीपल देखो, एक तो यहाँ पर ये सिक्सटी है, इन दोनों के बीच में एक कॉमन मल्टीपल ये सिक्सटी है, और आपको क्या दिख रहा होगा, वन ट्वेंटी भी दिख रहा होगा। ऐसे बहुत सारे कॉमन मल्टीपल आएंगे, ठीक है, बहुत सारे कॉमन मल्टीपल आएंगे, दो सौ चालीस भी आ जाएगा, तीन सौ साठ भी आ जाएगा। बट अगर हम LCM निकाल रहे हैं तो हमें कैसा कॉमन मल्टीपल चाहिए, हमें लीस्ट कॉमन मल्टीपल चाहिए। इन दोनों के बीच में जो एक कॉमन है, समान मल्टीपल जो कि लीस्ट है, सबसे छोटा है, तो वो कौन सा है जरा बताओ। तो आप बोलोगे सर साठ, सिक्सटी, सिक्सटी वो सबसे छोटा मल्टीपल है जो बारह और बीस दोनों की टेबल में आता है। तो इसका LCM, इसका LCM कितना हो जाएगा, 60 हो जाएगा। अब LCM HCF मैंने ट्रिक से आपको कैसे निकालना है जल्दी से जल्दी, ये चीज़ भी आपको LCM HCF में पढ़ा रखी है, ठीक है। तो जिन बच्चों को नहीं पता है वो अभी देख लेना, क्योंकि अभी मेरा फोकस क्या है, क्वेश्चंस कराना आपको। उसके बाद देखो फैक्टर्स की अगर हम बात करें तो देखो जब भी हम फैक्टर्स निकालते हैं, इस बात को याद रखना कि जब भी हम फैक्टर्स की बात कर रहे हैं, जब भी हम फैक्टर्स निकालेंगे तो वो होते हैं प्राइम फैक्टर्स। प्राइम नंबर आपको पता होगा क्या होता है ना। तो कभी भी हम फैक्टर निकाल रहे हैं तो, तो प्राइम फैक्टर्स करते हैं। तो 12 के प्राइम फैक्टर्स क्या होंगे, देखो 12 के तो ये भी फैक्टर है, 12 का अगर मैं फैक्टर करूँ तो चार गुना तीन, चार गुना तीन भी 12 के फैक्टर ही होंगे, बट ये प्राइम फैक्टर नहीं है इसके। क्यों? क्योंकि देखो तीन तो प्राइम नंबर है, तीन तो प्राइम नंबर है, बट चार प्राइम नंबर नहीं है। तो इसके प्राइम फैक्टर करने होते हैं जब भी आपको HCF LCM निकालना है। तो 12 के प्राइम फैक्टर्स क्या होंगे, दो गुना दो गुना तीन। ऐसे 20 के प्राइम फैक्टर क्या होंगे, दो गुना दो गुना पाँच। तो ये हो गए इसके फैक्टर, है ना, जिनको हम बोलते हैं प्राइम फैक्टर। अब मैंने क्या सिखाया तुम्हें कि जब भी हम लोगों को HCF निकालना है तो हम क्या देखते हैं, फैक्टर्स कैसे कॉमन। तो देखो दो भी तो कॉमन फैक्टर है, बट हमें कैसा फैक्टर चाहिए, हाईएस्ट कॉमन फैक्टर चाहिए। तो ये दो भी क्या है, कॉमन फैक्टर है। तो दो गुना दो कितना होगा, चार। तो चार क्या हो जाएगा, इसका HCF हो जाएगा। तो ये मैंने तुम्हें अंतर बताया है कि HCF और LCM के बीच में अंतर क्या होता है। I hope तुम लोगों को ये बात समझ में आई होगी, कमेंट करके मुझे बताना। अब मैं एक बार तुम्हें स्कूल वाला मेथड भी बता देता हूँ, जो मेथड तुम स्कूल में यूज करते थे, ठीक है। स्कूलिंग मेथड जो हम लोगों ने सिक्स्थ क्लास सेवन्थ क्लास में जो सीखा था, स्कूल मेथड, जिससे हम क्या निकालते थे, HCF LCM निकालते थे। जैसे मैं ये दोनों सेम नंबर ले लेता हूँ, कितना लिया हम लोगों ने 12 और कितना लिया हम लोगों ने 20। तो स्कूल में हम क्या करते थे, इसको डिवाइड करेंगे, है ना। अब देखो डिवाइड किससे करोगे, कैसे नंबर से, आप बोलोगे सर 4 से डिवाइड कर लो, बट याद रखो कि डिवाइड किया जाता है प्राइम नंबर से, प्राइम नंबर से डिवाइड किया जाता है। करने को आप 4 से भी कर सकते हो, बट बेसिक मैथ तो ये बोलती है कि प्राइम नंबर से डिवाइड करो। कई बार अगर हम बड़े नंबर से डिवाइड कर देते हैं तो LCM भी गलत आता है, ठीक है। तो प्राइम नंबर कितना है, 2। ऐसा नंबर, ऐसा प्राइम नंबर जो इन दोनों को डिवाइड कर रहा है तो वो है 2। तो 2 से डिवाइड करोगे तो ये कितना जाएगा 6 और ये कितना चला जाएगा 10। फिर 2 से डिवाइड करोगे तो ये कितना चला जाएगा 3, ये चला जाएगा 5। तो मैंने देखा कि अभी तक जब मैं 2 से डिवाइड कर रहा था तो 12 भी डिवाइड हो रहा है, 20 भी।
फिर मैंने दो से डिवाइड किया तो छः भी डिवाइड हुआ और दस भी। बट अब ऐसा कोई भी यहाँ पे नंबर नहीं है कि मैं उसको लूँ और वो तीन और पाँच दोनों को डिवाइड कर दे। तो जब तक ऐसा नंबर हमें मिल रहा है जो कि दोनों नंबर्स को डिवाइड कर रहा है, तो ये हमारे क्या होंगे, ये हमारे कॉमन फैक्टर्स होते हैं। और इन दोनों को अगर मैं मल्टीप्लाई करूंगा तो ये हमें मिलता था H C F. Two into two करोगे तो ये चार हमारा क्या आएगा, HCF. ऐसे ही मैंने HCF चार निकला था लास्ट टाइम भी। अब अगर हमें LCM निकालना है तो हमें इसको तब तक डिवाइड करना है प्राइम नंबर से जब तक वन वन ना आ जाए। तो यहाँ थ्री से डिवाइड करोगे तो थ्री से तो थ्री ही डिवाइड होगा, पाँच डिवाइड नहीं होगा, तो पाँच यहाँ हम सीधा लिख देंगे। फिर पाँच से डिवाइड करोगे तो यहाँ एक आया और यहाँ एक आ गया। तो जब तक एक एक नहीं आएगा जब तक आपको डिवाइड करना है। उसके बाद हम निकालेंगे LCM. अब LCM के लिए आप इन सबको मल्टीप्लाई करोगे, ठीक है। जितने भी नंबर्स आपको ये यहाँ दिख रहे हैं ना, ये वाले नंबर्स ध्यान से देखना जरा, ये वाले जो नंबर दिख रहे हैं इन सबको मल्टीप्लाई करेंगे, two into two into three into five, सबको मल्टीप्लाई कर देंगे। दो गुना दो चार, चार गुना तीन बारह, बारह गुना पाँच करोगे कितना आ जाएगा साठ, और साठ ही मैंने तुम्हें LCM निकाल के दिखाया था। तो मैंने अभी तुम्हें LCM HCF में फ़र्क बता दिया, फ़र्क क्या होता है। अब हम डायरेक्ट क्वेश्चंस की तरफ चलते हैं। तो देखो मैं आपको पढ़ाऊंगा टाइप वाइज। पहला टाइप क्या है, इस टाइप का बहुत यूज है, ये टाइप आपको पहले आनी चाहिए, इससे डायरेक्ट कभी क्वेश्चन नहीं आया यूपीएससी और यूपीएस किसी पीसीएस के अंदर, है ना। हाँ, एसएससी और छोटे एग्जाम में जरूर क्वेश्चन पूछे गए हैं, तो ऐसा नहीं है कि आपके एग्जाम में यहाँ से क्वेश्चन नहीं आ सकता, बन सकता है बिल्कुल, ठीक है। तो पहला टाइप ये है, तुमसे बोल रहा है find least number which exactly divisible by X Y Z. X Y Z कोई भी नंबर होंगे, मतलब कहने का मतलब ये है, बोल रहा है वह सबसे छोटी संख्या ज्ञात कीजिए जो कि एक्स वाई जेड से पूरी तरह से विभाजित हो जाए। तो इसका सॉल्यूशन क्या है, इसका सॉल्यूशन ये है भाई कि हमें एक्स वाई जेड का क्या लेना है, LCM ले लेना है। जब भी क्वेश्चन में आपसे ये पूछे कि छोटे से छोटा नंबर बताओ जो कि तीन चार पाँच छः से डिवाइड हो जाता है, तो आपको तीन चार पाँच छः दस का क्या लेना है, LCM ले लेना है, ठीक है। अब इस पे देखो क्वेश्चन भी करा देते हैं भाई तुम्हें, तो ये इस पर एक क्वेश्चन है, फिर मैं ऑप्शन से भी आपको बताऊंगा। पहले पूरा बेसिक्स समझेंगे, फिर हम ऑप्शन से भी चीजों को समझेंगे, ठीक है। बट बेसिक्स आने भी बहुत ज्यादा जरूरी है, ठीक है। समझ रहे हो ना बात को, अब बोल भी दिया करो कुछ, ठीक है। देखो तो क्वेश्चन में क्या बोल रहा है, find the least number which exactly divisible by eleven, ten, twelve और फिफ्टीन। ऐसे सबसे छोटी संख्या बताओ, ऐसी सबसे छोटी संख्या, ऐसा हमें नंबर बताना है जो कि बारह, दस, ग्यारह और पंद्रह से भाग हो जाए।
तो भाई इनका LCM आ जाएगा कितना, इनका LCM आ जाएगा 660। अब आप बोलोगे सर आपने इतनी जल्दी क्यों निकाल दिया? पहली बात सर हैं तो प्रैक्टिस है, दूसरी बात मैं आपको ट्रिक्स बता चुका हूँ बहुत बार, इसी चैनल में आपके पास HCF LCM की क्लासेस होंगी, उनको एक बार देख लेना। अभी मैं बिल्कुल बेसिक से ट्रेडिशनल तरीके से आपको करके बता रहा हूँ। तो हमें अगर LCM निकालना है तो ट्रेडिशनल तरीका तो मैं आपको बता ही चुका हूँ कि भाई डंडे खींचो, जो कि स्कूल में खींचा करते थे तुम, डंडे लगते भी थे तुम्हें स्कूल में और खींचा भी करते थे। तो स्कूल में तो देखो हम ऐसे ही करते थे कि सर यहाँ लिखा हमने 11, यहाँ लिखा हमने 10, यहाँ लिखा 12 और यहाँ लिखा हमने 15। LCM निकालना है तो तब तक डिवाइड करेंगे जब तक 1 1 ना आए। तो भाई यहाँ लिख लेते हैं सबसे पहले हम 11, 11 क्योंकि 11 भी एक प्राइम नंबर है, 11 से केवल 11 कट गया, कितनी बार, एक बार, या या 10 या या 12 या आ गया 15। ठीक है, उसके बाद कोई ऐसा नंबर जो इन सबको डिवाइड कर रहा है तो आप बोलोगे सर नहीं, नहीं है ना, तो हम किससे डिवाइड कर रहे हैं, 2 से डिवाइड कर लेते हैं। तो ये हमने 2 से डिवाइड किया तो ये 1 आया, 10 को काटोगे कितना आ गया 5, बारह, बारह दो से गया 6 बार और 15 कटता ही नहीं है तो 15 हमने लिख दिया। फिर 5 से काट लो यार, ये एक तो चल ही रहा है, 5 से काटोगे ये 1 आएगा, 6 कटता नहीं है तो ये 3 आएगा। फिर 3 से काट लो, 3 से काटोगे तो ये 1, 1 और ये आया 2 और ये 1, और 2 से काटोगे तो सब क्या आ जाएगा 1 1 1 1 आ जाएगा। तो हमारा LCM कितना होगा, हमारा LCM होगा 11 गुना में 2 गुना में 5 गुना में 3 गुना में 2। अब इसको जरा मल्टीप्लाई कर लो तो ये हो गया 11 और ये 10 कितना 110 और ये कितना हो गया हमारा 6, मतलब 660 हमारा आंसर आ गया, जो कि मैंने आपको विदाउट सॉल्व करे बता ही दिया था, राइट। तो प्रैक्टिस करोगे तो उस लेवल तक भी आप पहुंच जाओगे। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन। अब नेक्स्ट क्वेश्चन ऑप्शन भी है। अब देखो मैं ऑप्शन का यूज भी आपको इस क्वेश्चन में बता दूंगा, ठीक है। इसमें मैं आपको ऑप्शन का यूज भी बता दूंगा कि ऑप्शन का क्या यूज होता है। तो इसको ट्रेडिशनल तरीके से इसका LCM निकाल ही लोगे आप, 12, 15, 20, 27 करके इस तरह से LCM आप लोग निकालना अपने आप। मैं देखो HCF LCM के 80% ऐसे क्वेश्चंस हैं जो ऑप्शन से किए जा सकते हैं, ठीक है। किससे किए जा सकते हैं, ऑप्शन का यूज करके किए जा सकते हैं। बट इस ऑप्शन को यूज करने के लिए number system में एक चैप्टर होता है डिविजिबिलिटी रूल, डिविजिबिलिटी रूल, भाग करने के नियम, ये आपको आने चाहिए। तो अभी मैं ऐसे मान के चल रहा हूं कि आपको डिविजिबिलिटी रूल आता है, नहीं आता है तो चैनल पर है, number system की प्लेलिस्ट में जाना, डिविजिबिलिटी रूल सीख लेना, है ना। सब चीज़ फ्री है, आप यूज़ करो यार, मतलब फ़ायदा उठाओ उस चीज़ का। चलिए, तो अब हमसे पूछ रहा है find the least number which exactly divisible by 12, 15, 20 और 27। ऐसा सबसे छोटा नंबर जो 12, 15, 20 और 27 से क्या होता है, भाग हो जाता है। अब देखो मैंने उठाया 12, मतलब ये नंबर जो भी नंबर होगा, जो भी आंसर होगा वो 12 से डिवाइड होता होगा। तो अगर मैं 12 की बात करूं तो 12 किन किन नंबर से, मतलब 12 के को प्राइम फैक्टर्स क्या होते हैं, है ना, ये सब भी डिविजिबिलिटी रूल में अच्छे से समझ में आएगा। तो वो आता है तीन गुना चार। तो 12 3 से भी डिवाइड हो रहा है, 4 से भी, राइट। तो ऐसा नंबर जो 3 से भी डिवाइड हो और जो 4 से भी डिवाइड हो जाए वो 12 से भी डिवाइड होता है। समझ पा रहे हो? अगर मुझे जानना है कि कोई नंबर 12 से डिवाइड हो रहा है या नहीं हो रहा है, तो मैं क्या करूंगा कि मैं ये चीज़ देखूंगा कि वो नंबर 3 और 4 से डिवाइड हो रहा है या नहीं हो रहा। अगर वो नंबर 3 से भी डिवाइड हो जाता है और 4 से भी डिवाइड हो जाता है तो वो नंबर 12 से भी डिवाइड होगा। अब 3 का डिविजिबिलिटी रूल तुम्हें पता ही होगा क्या सर, 3 का डिविजिबिलिटी रूल होता है कि जिस भी नंबर को हम डिवाइड कर रहे हैं उसके डिजिट का सम, उसके अंकों का योग 3 से भाग हो जाना चाहिए। जैसे मैंने पहला ऑप्शन लिया तो पहला ऑप्शन है 560, तो 5 प्लस छः प्लस 0, इसके डिजिट का सम कितना आ गया 11। तो 11 क्या 3 से डिवाइड होता है? आप बोलोगे सर नहीं, तो मतलब ये नंबर 3 से डिवाइड नहीं होगा। और अगर ये नंबर 3 से डिवाइड नहीं होगा तो ये 12 से भी डिवाइड नहीं हो सकता है, ठीक है। अब देखो इसका 5 प्लस 4 कितना आया 9, 9 3 से डिवाइड हो जाता है, बट हमें और भी ऑप्शन देखने हैं। अब यहाँ देखोगे आप तो ये हो गया 11, 11 को 3 से डिवाइड करोगे सर ये भी आंसर नहीं हो सकता। यहाँ देखोगे 4 प्लस 6 कितना 10, सर 10 भी 3 से डिवाइड नहीं होता है। तो मुझे एक ही ऐसा ऑप्शन मिला जो कि 3 से डिवाइड हो रहा है, मतलब ये नंबर 3 से डिवाइड हो रहा है, ठीक है, यही हमारा आंसर हो जाएगा। 4 से भी डिवाइड होगा ये नंबर अगर आप करना चाहते हो तो देखो 4 से काटोगे तो सर 4, ये आ गया हमारे पास 140, 140 भी क्यों ले रहे हो, 14 ही ले लो, ये आया 12, फिर आया कितना 2, 2 ऊपर से लिया 0, तो हमने देखा सर 4 से भी कट गया, तो 3 और 4 दोनों से कट रहा है, तो आंसर ऑप्शन नंबर बी ही होगा। बट मैंने देखा कि मुझे एक ही ऐसा ऑप्शन मिला जो 3 से कट रहा है और कोई नंबर 3 से कट ही नहीं रहा, तो मैं सीधा यही आंसर कर दूंगा, राइट। तो मैंने आपको जो बेसिक तरीका होता है वो भी बता दिया और ट्रिक्स भी आपको बता दी कि ऑप्शन ऑप्शन को आपको किस तरह से यूज करना है। ठीक है, तो कमेंट में मुझे बताना चीज़ें अच्छी लग रही है या नहीं आ रही। कमेंट जरूर किया करो, थोड़ा अच्छा लगता है, मोटिवेशन आती है अंदर से कि हाँ आपको चीज़ें अच्छी लग रही हैं, उनसे फिर हमें और आइडियाज़ होते हैं, फिर हम तुम्हारे लिए और एफर्ट्स लेते हैं, समझे। चलो अब देखो ये है सेकंड टाइप। सेकंड टाइप में बोल रहा है find the least number which divided by X Y Z leave remainder R in each case. Hindi में मैं बता देता हूँ, हमें एक सबसे छोटा ऐसा नंबर निकालना है जिसको एक्स वाई जेड से डिवाइड किया जाता है तो हर केस में रिमाइंडर आर मिलेगा। ठीक है, ऐसा सबसे छोटा नंबर फाइंड आउट करना है जिसको एक्स वाई जेड से डिवाइड करें तो रिमाइंडर आर मिले हर केस में। अब इसका सॉल्यूशन ये है कि एक्स वाई जेड का जो जिस नंबर से आप डिवाइड कर रहे हो उसका LCM निकालो और उसमें उस रिमाइंडर को जोड़ दो। और इस ही टाइप से इस ही टाइप से यूपीएससी और यूपीपीएससी में सबसे ज्यादा क्वेश्चंस आए हैं इसी टाइप से। ठीक है, तो जैसे ये पहला क्वेश्चन है, पहला क्वेश्चन में क्या बोल रहा है, वह छोटी से छोटी संख्या ज्ञात, ये गलत है, मतलब स्पेलिंग गलत है, ज्ञात कीजिए जो 6, 7, 8, 9 और 12 से विभाजित होती हो तथा प्रत्येक मामले में शेष 3 देती है। तो अब इस संख्या को निकालने के लिए क्या करोगे, पहले तो मैं बेसिक तरीका बता देता हूं, फिर मैं ऑप्शन भी बताऊंगा कि हम लोग लेंगे LCM. किसका LCM लेंगे, 6 का, 7 का, 8 का और 9 का। 6, 7, 8 का जो भी LCM आएगा उसमें क्या जोड़ दोगे तुम, 3 जोड़ दोगे। ठीक है, समझ पा रहे हो, बोलिए। तो 6, 7, 8 और 9 का जो भी LCM आएगा उसमें आप लोग क्या जोड़ दोगे, उसमें बस आप लोग 3 जोड़ दोगे। तो LCM तो निकाल ही लोगे ना यार, बताओ है, मैं तो डायरेक्ट ही कर लूंगा, रुको। 6 और 6 इसमें कॉमन है, 7, 7 गुना 9 पाँच सौ, पाँच सौ चार। ठीक है, 504 आप लोग निकाल लेना बच्चे, ऐसे करके निकाल लो, अगर नहीं आता है तो अभी इस तरह से करके निकाल लो, है ना। अगर मैं इस तरह से निकाल के दिखाऊंगा तो वीडियो बहुत ज़्यादा लंबी बन जाएगी, आप निकाल सकते हो, इतना मुझे विश्वास है इतने के बाद। तो इन सब का LCM, इन सब का LCM कितना आया, 504 आ गया। ये सब LCM आया। हर बार रिमाइंडर कितना था, 3, तो 3 को जोड़ दोगे, आंसर कितना आएगा, 507। ये हमारा आंसर आ जाएगा। तो ये तो था हमारा ट्रेडिशनल तरीका। अब हम बात करते हैं सर ऑप्शन से इस क्वेश्चन को हम कैसे करेंगे, है ना। हमें सर ऑप्शन से बताओ कि ऑप्शन से कैसे किया जाएगा। तो ऑप्शन वाली कहानी जरा सुनो। हमें एक ऐसा नंबर निकालना है, जिसको हम छः से भी डिवाइड कर रहे हैं, सात से भी डिवाइड कर रहे हैं, आठ से भी डिवाइड कर रहे हैं, नौ से भी, इन सबसे डिवाइड कर रहे हैं और इन सबसे डिवाइड करने पर रिमाइंडर कितना आता है, तीन आता है। तो देखो जब भी ऑप्शन का यूज करते हैं तो हम यहाँ करेंगे डिविजिबिलिटी रूल का यूज, और डिविजिबिलिटी रूल में सबसे अच्छे जो सबसे आसान रूल होते हैं वो तीन और नौ के होते हैं। तीन और नौ के जो रूल होते हैं वो बहुत आसान होते हैं। तो हम यहाँ देखेंगे सर तीन तो चलो छः में आ रहा है, बट हमें नौ दिख रहे हैं डायरेक्ट ही, है ना। तो कहने का मतलब ये है कि सर इस नंबर को अगर हम नौ से डिवाइड करते हैं तो रिमाइंडर कितना आना चाहिए, तीन आना चाहिए। तो मुझे एक ऐसा नंबर निकालना है जिसको मैं नौ से डिवाइड करूं तो रिमाइंडर कितना मिले मुझे, तीन मिले। तो आ जाओ, अब देखो तीन का और नौ का, तीन का और नौ का जो रूल होता है वो बिल्कुल सेम होता है कि कोई नंबर नौ से तब भाग होगा जब उस नंबर के अंकों का योग उस नौ से भाग हो जाए, ठीक है। तो चलो जरा देखते हैं भाई हम लोग, यहां हमने देखा कि पांच प्लस चार कितना आया, नौ। नौ से ये पूरी तरह से भाग हो गया, मतलब रिमाइंडर कितना आएगा, जीरो। बट हमें तो रिमाइंडर तीन चाहिए ना, जीरो कोई चाहिए, मतलब ये हमारा आंसर नहीं हो सकता। अब हम यहाँ देखते हैं छः प्लस पाँच प्लस छः कितना हुआ, ग्यारह। ग्यारह को नौ से डिवाइड करोगे रिमाइंडर कितना आएगा, दो। रिमाइंडर आया दो, हमें तो तीन चाहिए, तो मतलब ये भी हमारा आंसर नहीं हो सकता। अब हमने यहाँ पे देखा पाँच प्लस सात, पाँच प्लस सात हुआ बारह, नौ से काटोगे तो ये अब रिमाइंडर बचा तीन, हमें तीन ही रिमाइंडर चाहिए था। आंसर कितना आ गया, पाँच सौ सात हमारा आंसर आ गया। कुछ ही सेकंड्स में आप लोग आंसर निकाल सकते हो, ठीक है, कुछ ही सेकंड्स में आप लोग आंसर निकाल सकते हो। एक सेकंड रुकना, कॉल आ रही है। चलिए भाई आवाज आ रही है, बताओ जरा एक बार, ठीक है। तो हमने आपको ये वाला तरीका भी बता दिया है। तो चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। अब ये देखो, ये क्वेश्चन आया है UPSC CSAT 2020 में ये क्वेश्चन है। अब इस क्वेश्चन को मैं डायरेक्ट डिविजिबिलिटी रूल से करूंगा। बोल रहा है what is the least four digit number when divided by three four five six leaves remainder two in each case, है ना। चार अंकों का सबसे छोटा नंबर बताना है, सबसे छोटी संख्या हमें बतानी है जिसे तीन चार पाँच और छह से भाग करने पर हमेशा रिमाइंडर कितना आ रहा है, दो आ रहा है। ठीक है, तो यहाँ रिमाइंडर जो मिल रहा है ना, अब देखो एक चीज और समझना मेरी बात, अभी हम सेकंड टाइप पढ़ रहे हैं, ठीक है, मैं अभी आपको बता देता हूँ ये चीज। अभी हम पढ़ रहे हैं सेकंड टाइप। सेकंड टाइप में हम ऐसे क्वेश्चन पढ़ रहे हैं जिनमें रिमाइंडर जो मिल रहा है ना, हमें हमेशा कॉमन रिमाइंडर मिल रहा है, है ना। अभी हम आगे थर्ड टाइप पढ़ेंगे जिसमें रिमाइंडर भी अलग अलग मिलेंगे, वो थर्ड टाइप होगी। तो जब कॉमन रिमाइंडर मिलता है, है ना, नंबर से डिवाइड करने पर जो रिमाइंडर है वो हमेशा सेम ही आ रहा है, तो LCM लेकर उस रिमाइंडर को ऐड करना है बस आपको, ठीक है। पर इसको तो हम क्या करेंगे, इसको हम डिविजिबिलिटी रूल से कर लेंगे, मतलब तीन से डिवाइड करने पर भी रिमाइंडर कितना मिलना चाहिए, दो मिलना चाहिए। तो चलो देखते हैं, पहला ऑप्शन देखा हमने, दो प्लस एक तीन प्लस एक कितना हुआ चार, चार को तीन से डिवाइड करोगे रिमाइंडर मिलेगा एक, हमें चाहिए दो, ये हमारा आंसर है नहीं। दो प्लस दो प्लस एक कितना हुआ पांच, पांच को तीन से डिवाइड करोगे रिमाइंडर मिलेगा दो, दो ही हमें चाहिए, मतलब ये हमारा आंसर हो सकता है, बट हम श्योरिटी से अभी नहीं बोलेंगे, ठीक है। तो यहाँ हमने देखा दो प्लस एक तीन और तीन छः, ये नंबर यहाँ रिमाइंडर मिल रहा है जीरो, छः तीन से पूरी तरह से डिवाइड हो रहा है, ये हमारा आंसर नहीं हो सकता। और यहाँ हमने देखा कि तीन और यहाँ चार, मतलब यहाँ रिमाइंडर एक मिल रहा है, तो ये भी हमारा आंसर नहीं हो सकता। तो ऑप्शन बी क्या होगा, हमारा आंसर हो जाएगा। एक ही ऐसा ऑप्शन है जिसको तीन से डिवाइड करने पर रिमाइंडर दो मिल रहा है। अब ये जो ऑप्शन आप देख रहे हो ये मेरे ऑप्शन नहीं है, आप अगर इस क्वेश्चन को कहीं भी नेट पे भी सर्च करोगे ना तो आपको ये सेम ही ऑप्शन मिलेंगे, यूपीएससी ने यही ऑप्शन दिए हैं। तो ऐसा नहीं है कि हर क्वेश्चन बहुत मुश्किल होता है, आपको देखो चीजें सीखनी ही पड़ेंगी, पढ़ना तो पड़ेगा, पढ़ोगे तो चीजें आसान भी हो जाएंगी, ठीक है। चलिए आगे चलें भाई, बोलो नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। अब इसको भी देखो, ये यूपीएससी 2022 का क्वेश्चन है, ज्यादा पुराना क्वेश्चन नहीं है, 2024 अभी हमारा चल रहा है, 2022 का ये क्वेश्चन है, तो ऐसा नहीं है बहुत पुराना क्वेश्चन है, बिल्कुल नया क्वेश्चन ही है, दो साल कोई ज्यादा नहीं होते। तो हमसे क्या बोल रहा है, हजार से बड़ी वह सबसे छोटी संख्या बताओ जिसको 6, 9, 12, 15 और 18 से भाग करने पर हमेशा जो रिमाइंडर मिले वो कितना मिलता है, तीन मिलता है। तो इसका मतलब ऐसा 9 से डिवाइड करोगे तो भी रिमाइंडर कितना मिलेगा, तीन ही मिलेगा। तो 9 से डिवाइड करो, देखो इनका सम कितना आ रहा है, तीन प्लस छः प्लस एक कितना आया दस, दस को 9 से डिवाइड करोगे रिमाइंडर कितना मिलेगा वन, हमें चाहिए तीन, ये हमारा आंसर नहीं हो सकता। यहाँ हमने रिमाइंडर देखा कितना मिलेगा हमें, दस प्लस एक ग्यारह, ग्यारह को नौ से डिवाइड करोगे रिमाइंडर मिलेगा दो, हमें चाहिए तीन, ये हमारा आंसर नहीं हो सकता।
यहाँ हमने देखा आठ प्लस एक नौ प्लस कितना आया बारह, बारह को नौ से डिवाइड करोगे रिमाइंडर कितना मिलेगा तीन, मतलब ये हमारा आंसर हो सकता है। यहाँ हमने देखा तो आठ प्लस एक नौ, रिमाइंडर कितना मिलेगा चार, तो एक ही ऐसा ऑप्शन है जहाँ रिमाइंडर हमें तीन मिल रहा है, यही हमारा आंसर हो जाएगा। खत्म। देखो बहुत ही आसान था। अब आ जाते हैं हम टाइप थर्ड पे। थर्ड टाइप, थर्ड टाइप में क्या होगा, देखो इसमें डिफरेंस क्या है, बहुत ही अब ध्यान से समझना। थर्ड टाइप में डिफरेंस ये है, बोल रहा है कि वह सबसे छोटा नंबर बताओ, find the least number which when divided by X Y Z. जब उसको हम एक्स वाई जेड नंबर से डिवाइड करते हैं then the remainder A B C, तो हमें जो रिमाइंडर मिल रहे हैं वो अलग अलग मिल रहे हैं। समझ में आया? मतलब हमें एक ऐसा छोटा नंबर निकालना है जिसको एक्स से डिवाइड करोगे तो रिमाइंडर ए मिलेगा, वाई से डिवाइड करोगे तो रिमाइंडर बी मिलेगा, जेड से डिवाइड करोगे तो रिमाइंडर सी मिलेगा, मतलब रिमाइंडर अलग अलग मिलेगा। और ऐसा क्वेश्चन अभी तक ना तो यूपीएससी में आया है ना ही यूपीपीसीएस में आया, तो अभी ज्यादा इंपॉर्टेंट हो जाता है आप लोगों के लिए, क्योंकि अगर ऐसा क्वेश्चन अभी तक नहीं पूछा गया है तो आगे आने के ज्यादा चांसेस हो जाते हैं, है ना, ऐसे क्वेश्चन के आने के ज्यादा चांसेस होते हैं। तो अब देखो क्या बोला गया है, बोल रहा है find the least number when divided by 20, 25, 35 and 40, leaves remainder 40, 19, 29 and 34। बोल रहा है हमें एक ऐसा नंबर निकालना है, हमें एक ऐसा नंबर निकालना है, मतलब सबसे छोटा ऐसा नंबर निकालना है जिसको हम 20 से भी डिवाइड कर रहे हैं, जिसको हम 25 से भी डिवाइड कर रहे हैं, जिसको हम 35 से भी डिवाइड कर रहे हैं और जिसको हम 40 से भी डिवाइड कर रहे हैं। तो जो हमें रिमाइंडर मिल रहा है वो रिमाइंडर हमें मिल रहा है 14, 20 से डिवाइड करने पर, 25 से डिवाइड करने पर मिल रहा है 19, 35 से डिवाइड करने पर मिल रहा है 29 और थर्टी, 40 से डिवाइड करने पर मिल रहा है 34। तो ऐसे क्वेश्चन का आंसर हमें क्या निकालना है, सबसे पहले हमें निकालना है कॉमन डिफरेंस, है ना। यहाँ सॉल्यूशन है, क्या निकालना है, कॉमन डिफरेंस, और LCM निकालना है एक्स वाई जेड का, उसमें से उस कॉमन डिफरेंस को माइनस कर देना है। अब कॉमन डिफरेंस क्या है दिखाता हूं, देखो कॉमन डिफरेंस कहां से निकलता है, देखो समझना भाई, ठीक है, यहां से निकलेगा कॉमन डिफरेंस। जिस नंबर से हम डिवाइड कर रहे हैं और जो रिमाइंडर है उनका जो डिफरेंस है वो ही कॉमन डिफरेंस है। देखो 20 में से 14 गया कितना आया 6, 25 में से 9 19 गया कितना आया 6, 35 में से 29 को काटोगे कितना आया 6 और यहाँ भी कितना आया 6। इसी को हम लोग क्या बोलते हैं, कॉमन डिफरेंस बोलते हैं, मतलब डी बोलते हैं। तो अब इस नंबर को आपको निकालने के लिए क्या करना है, आपको 20, 25, 35 और 40 का LCM लेना है और उसमें से 6 को घटा देना है, ठीक है। चलो इसका LCM मैं लेके दिखा देता हूं आपको कि देखो 20, वैसे तो मैं डायरेक्ट भी निकाल सकता हूं बट कोई नहीं, तुम्हारे लिए कर देते हैं।
है ना। अब देखो पाँच क्या होता है, पाँच प्राइम नंबर है तो पाँच से काटो पहले। सर ये गया चार बार, ये गया पाँच बार, ये गया सात बार और ये गया आठ बार। फिर दो से काट लो, दो से गया दो, ये आ गया पाँच, ये आ गया सात, ये आ गया चार। फिर दो से काट लो, एक आ गया, पाँच आ गया, सात आ गया, दो आ गया, है ना। दो से काटा था पहले दो बार और ये चार बार। फिर दो से काट लो भाई, तो ये कितना आ जाएगा, एक, पाँच, सात और एक। फिर पाँच से काट लो और फिर सात से काट लो, इतनी बार ही कटेगा। मल्टीप्लाई कर लो भाई, पाँच और दो दस, दस बीस, बीस चालीस, चालीस ये हो गया और ये हमारे पास हो गया पैंतीस, चालीस गुना पैंतीस, चालीस गुना पैंतीस मतलब गलत आ रहा है हमारा, हमने कहीं गड़बड़ कर दी है, हमने कहीं गड़बड़ कर दी है, दो हमारा कहीं ना कहीं एक्स्ट्रा आ रहा है, कहाँ एक्स्ट्रा आ रहा है अभी देख लेते हैं, कहीं ना कहीं दो ज़्यादा आ रहा है। मैं तो ये चीज़ यूज़ ही नहीं करता हूँ, सही बताओ तो ये ठीक है। देखते हैं कहाँ ज़्यादा आ गया हमारे पास, दो, बीस है, पच्चीस है, पैंतीस है, चालीस है, है ना। दोबारा से मैं बिल्कुल सही से कर रहा हूँ ताकि तुम्हें, तुम नोट कर पाओ। पाँच से गया कितना गया चार, ये गया पाँच, ये गया सात और ये गया आठ। फिर दो से अगर मैं काटूंगा तो ये चला जाएगा दो, ये चला जाएगा हमारा पाँच, ये चलाएगा सात और ये गया चार। फिर दो से हम अगर काटते हैं तो ये आ जाएगा एक, ये होगा पाँच, ये होगा सात और ये हो जाएगा हमारे पास कितना, फिर दो आ जाएगा। फिर दो से काटो यार तो एक, पाँच, सात और एक आ जाएगा, ठीक है। फिर पाँच से जाएगा, फिर सात से जाएगा, एक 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 आ जाएगा आपका। अब मल्टीप्लाई कर लो जरा, देखो दो और पाँच और दो दस, पाँच और दो हो गया दस, ठीक है, और दो गुना सात हो गया कितना, चौदह सौ, ठीक है। अब सही है, पहले हमारा एक दो एक्स्ट्रा आ गया था। तो मल्टीप्लाई करोगे बच्चे तो LCM, इन सब का LCM कितना आ गया, इन सब का LCM आ गया हमारे पास चौदह सौ। चौदह सौ में से क्या माइनस करना है, कॉमन डिफरेंस कितना हो जाएगा छः, तो वन थ्री नाइन फोर हम लोगों का आंसर आ जाएगा। ऑप्शन ए क्या होगा हमारा, बिल्कुल सही आंसर होगा, ठीक है, क्लियर है। चलिए, तो I hope ये चीज़ें आपको समझ में आई होंगी, और अगर सेशन समझ में आया है, क्लास समझ में आई है, तो उसको शेयर करो अपने दोस्तों के साथ जो भी इस बार CSAT दे रहे हैं और जिन्हें CSAT में बहुत प्रॉब्लम है, राइट। और सेशन पसंद आया तो लाइक और शेयर, और चैनल को अगर सब्सक्राइब नहीं किया है अभी तो एक बार ज़रूर कर लेना, ठीक है। चलिए, तो बाय बाय, नेक्स्ट क्लास में कुछ नया लेके आते हैं।